Hello everyone, welcome to my channel. आज के युग में जिसे देखो वो दूसरों के खिलाफ षड्यंत्र रच रहा है, तो क्या Kalki Avatar को भी इस षड्यंत्र का शिकार होना पड़ेगा? क्या है ये पूरा मामला, आज अपने वीडियो के द्वारा मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगी। षड्यंत्र Kalki Avatar के खिलाफ कौन लोग कर सकते हैं, जरा सोचिए। जो उन्हें नापसंद करेंगे, जो उन्हें इस युग में आने पर विश्वास ही नहीं करेंगे कि क्या ये सामने वाला इंसान अवतार भी हो सकता है, और यदि मान भी लेंगे अवतार तो उनकी ताकत पर भी लोग विश्वास नहीं करेंगे, सिर्फ उन्हें एक साधारण इंसान समझेंगे। इसलिए उनके खिलाफ षड्यंत्र रचकर उनकी ताकत को कमजोर करने की कोशिश करेंगे। उन्हें जरा भी अंदाजा नहीं होगा कि जिसके खिलाफ वो षड्यंत्र रच रहे हैं, साजिश कर रहे हैं, वो सामने वाला इंसान एक साधारण नहीं बल्कि असाधारण है और असीम शक्तियों का मालिक है। पूरी दुनिया को कंट्रोल करने की चाबी उसके हाथ में है और एक सेकंड में चाहे तो सामने वाले का काम तमाम कर सकता है। लेकिन अज्ञानतावश सही पहचान ना होने के कारण सामने वाले को ऐसे लोग अपनी षड्यंत्र का शिकार बना लेंगे। यानी Kalki Avatar को भी कलयुग में षड्यंत्र का शिकार होना पड़ेगा। लेकिन ऐसे षड्यंत्रकारियों को, जो भी उनके खिलाफ षड्यंत्र रचेगा, Kalki Avatar भी पूरी तरह से अपने डिवाइन इंटेलेक्ट द्वारा उन्हें वो सबक सिखाएंगे। यानी सामने वाला बुरी तरह हार जाएगा और उसके षड्यंत्र का खुलासा सबके सामने हो जाएगा। यानी उसकी इंसल्ट तो होगी ही और उसकी पोल भी दूसरों के सामने Kalki Avatar खोलकर रख देंगे। सक्सेसफुल सामने वाला इंसान हो ही नहीं सकता। यानी Kalki Avatar के खिलाफ यदि किसी ने कोशिश भी की, कोशिश तो लोग करेंगे ही क्योंकि उनके दुश्मन बहुत होंगे, तो आज के लोगों का, आज के लोगों की ये मानसिकता ही है कि दूसरों के खिलाफ साजिश रचो और अपनी जेब भरो और सक्सेस पालो। लेकिन ऐसे लोगों को Kalki Avatar सबक सिखाएंगे जिस प्रकार की कृष्ण भगवान करते थे। मैं एक छोटे से उदाहरण से अपनी बात आप लोगों को समझाना चाहूंगी। काल यवन वो दैत्य था जिसे शंकर भगवान से आशीर्वाद प्राप्त था कि उसे कोई मार नहीं सकता, यानी वो सिर्फ, उसे सिर्फ भस्म किया जा सकता है, उसे ऐसे ही मारा नहीं जा सकता। तो जब काल यवन ने अपनी सेना के द्वारा मथुरा पर चढ़ाई कर दी, तो श्री कृष्ण ने जब देखा कि लड़ाई इस ओर मुड़ जा रही है जहां पर कि काल यवन को लड़ाई में हराना असंभव सा लग रहा है, कारण शंकर भगवान का आशीर्वाद, भगवान शिव का आशीर्वाद आड़े आ रहा है, वो नहीं कुछ कर पा रहे हैं क्योंकि उनको ऐसे तो मारा नहीं जा सकता। तो उन्होंने अपनी बुद्धि का प्रयोग करके करते हुए उन्हें वो उस गुफा में लेकर गए जिस गुफा में राजा मुचुकंद सो रहे थे। राजा मुचुकंद को ये आशीर्वाद प्राप्त था कि राजा मुचुकंद को यदि कोई नींद से जगाता है और नींद से जागने के बाद राजा मुचुकंद की नजर जिसके ऊपर पड़ती है वो इंसान भस्म हो जाएगा। यह श्री कृष्ण को बात पता थी क्योंकि वो अवतार हैं तो उनको तो बात पता होगी ही। तो वो भागते हुए गुफा में गए जहां मुचुकंद सो रहे थे और अपने कपड़े से उन्होंने मुचुकंद के शरीर को ढक दिया। काल यवन जब भागते हुए दौड़ते हुए श्री कृष्ण का पीछा करते हुए गुफा में पहुंचा तो उसे लगा ये श्री कृष्ण भगवान है और उसने ऊपर से कपड़ा हटाकर देखने की कोशिश की कि वास्तव में श्री कृष्ण ही है या नहीं, और तब वो उन पर प्रहार करेगा, उन्हें मार डालेगा। जैसे ही उसने यानी काल यवन ने मुचुकंद को उठाने की कोशिश की, कपड़ा हटाया, मुचुकंद की नजर पड़ गई काल यवन के ऊपर और इमीडिएटली वो भस्म हो गया। तो इसी प्रकार का पैंतरा Kalki Avatar भी अपनाएंगे अपने दुश्मनों को खत्म करने के लिए। ऐसे दुश्मन जिन्हें कि मार पाना Kalki Avatar के लिए भी युद्ध क्षेत्र में लगेगा असंभव सा हो रहा है, क्योंकि शुक्राचार्य का साथ उन असुरी ताकतों का साथ लोगों को बहुत अधिक शक्तिशाली बनाएगा। तो जहां पर वो देखेंगे बल से काम नहीं चल पा रहा है, वहां पर वो अपनी बुद्धि का प्रयोग कर सामने वाले दुश्मन को मात देंगे। इस प्रकार Kalki Avatar के खिलाफ जो भी षड्यंत्र रचेगा वो सीधा नरक को जाएगा, यानी उसका खात्मा Kalki Avatar अवश्य ही करेंगे। Thank you very much for watching my video.